देवरानी जिठानी की दोस्ती वैसे तो सारी देवरानी जिठानी एक दुसरे से जलती है और लड़ती हैं पर आशा देवी के घर में ऐसा नहीं था आशा देवी की दोनों ही बहुँँ के बीच में बहुत ही प्यार था और वो दोनों दोस्त की तरह हमेशा एक साथ रहती ऐसे ही एक दिन आशा देवी के बड़ी बहु रेखा पोहे बना रही थी और रसोई घर में आशा देवी की छोटी बहु कविता आती है अरे वा दिदी, क्या खुश्पु आ रही है पोहे की? खुश्पु से तो लग रहा है कि आपने पोहे में जान डाल दी है आज तो माजी पोहे खा कर आपके हाथ चुमलेंगी काश कि मैं भी आपकी तरह इतनी अच्छे पोहे बना पाती आरे कविता इतनी परिशान क्यों होती है जब तक मैं हूँ तो मेरे हाथ के ही पोहे खाना और अकर फिर भी तेरा मानहल सीखने का तो मुझे बता दे न मैं आज ही तुझे ट्रेनिंग दे दूँगी ने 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 दीदी जब तक आप है तब तक आप मुझे इनकामों से दोरी रखे वैसे बिना मा जी की नकरे बहुत होते हैं अगर गलती होगी न तो पूरा गर सेर पर उठा लेंगी इतना बुलकर दोनों देवरानी जिठानी हसने लगती है कुछ देर बाद रेखा पोहे लेकर अपनी सास के पास जाती है पर ये क्या जब आशा पोहे खाती है तो उसे तो पोहे बिल्कुर पसंद नहीं आते है वो रेखा के उपर भड़कने लगती है बहु आज तो क्या पोहे बना कर लाई है तुने चुडा सही से चुना नहीं था क्या मुमे कंकर चला गया और नमक भी काम है लग रहा है तो नमक देना ही बूल गई पता नहीं कैसा पोह बनाया है तुने पर माजी चुडा तो मैंने अच्छे से देखा था और मैं तो पैकेट वाला चुडा लेकर आई थी फिर उसमें कंकर कैसे हो सकता है और नमक भी मैंने टेस्ट के अनुसारी डाला था नमक स्वाद अनुसारी है जितना आपको पसंद है तो इसका मदलब मैं जूट बोल रही हूं वा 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 उल्टा चोड ओटवाल को डाटे क्या दिन आजे हैं अब इस घर की बहु मुझे बटाएगी और सिखाएगी नहीं नहीं माजी ऐसा नहीं है मैं तो बस रेखा अपनी सास के सामने कुछ नहीं बोल पाती और चुप चाप अपना सर नीचे करके खड़ी हो जाती है और आशा अपनी बहु रेखा को खरी खोटी सुनाने लगती है अपनी सास की आवाज सुनकर कविता दोड़ती हुई अपनी सास के कमरे में जाती है जहां वो देखती है कि उसकी सास उसकी जिठाने को भला बुरा सुना रही है अपनी जिठानी को अपनी सास की डांड खाता देख कविता को बल्कुर अच्छा नहीं लगता वो अपनी सास से कहती है माजी प्लीस दिदी को कुछ मत बोलिए सारे गलती मेरी है मैंने यह जुड़ा दिदी को लाकर दिया था बिना देखे और आज पोहे भी मैंने यह बनाए है क्या तूने बनाए है पोहे जब टक तुझे पोहे बनाने नहें आते तो तूने इन पोहे में हाट क्यों लगाया तू जानती है ना घाने के साथ मुझे मज़ाग पसंद ने माफ को ना माजी मैं बस बनाना सीख रही थी ताकि कभी दीदी अपने माई के जाए या जब घर में दीदी ना रहे तो मैं आपको पोहे बना कर दे सकू ना इस तरह से कविता अपनी जिठानी को अपनी सास की डांट से बचा लेती है और खुद सास की डांट सुन लेती है कुछ देर बाद आशा की दोनों बहुएं वहां से चली जाती है और एखा कविता से कहती है कविता तुने ऐसा क्यों किया गलती तो मुझसे हुई थी ना फिर तुने क्यों डांट खाई दीदी जब मुझसे कोई गलती होती है तब आप ही तो मुझे बचा लीती हो ना, फिर मैं आपको कैसे डाट खाने देती, और वैसे भी न, वह बहुत अच्छे बने, पर पता नहीं क्यों आज माजी इतना बढ़क रही है, ये सारी गलती ना उस कंकड की है, न जाने वो कंकड कब और कहां से अकट टपक गया, अच दोनों अकसर एक दूसरी को बचा लेती, जब भी आशा देवी उनमें से किसी एक को डांट रहे होती, अब ऐसी ही कुछ दिन बीच जाती हैं, एक दिन कविता से रोटी जल जाती है, रोटी जलने की महैक आशा देवी के नात में चली जाती है, अब क्या था? आशा देव तुझसे एक काम नहीं होता, रसोई घर में एक रोटी का काम होता है, और वो भी आश तुने जला दी, अरे मुझे बताएगी कैसा कौन सा काम है, जो सही से कर सकती है नहीं मा जी, कविता की कोई गलती नहीं है, आज मैं रोटी बना रही थी, वो आखरी रोटी थी ना, तो मैंने गैस काम कर दिया और दूसरा काम करने लगी, और उसमें इतना बिजी होगी कि मेरा ध्यानी नीरा और रोटी जल गई जे तुस समझ में नहीं आता, जब तुम दोनों को एक दूसरे के काम करने आते ही नहीं, तो एक दूसरे का काम करती क्यों हो अरन मुफ्त में थोड़ी ना आता है घर में अन्याज, इनके भी पैसे दखते हैं, पर तुम दोनों को क्या है, तुमें तो बस अनाज बरबाद करने से मतलब है आशा देवी हमेशा की तरह अपनी बहूं को उनकी छोटी सी गलती पर इतना कुछ सुना कर चली जाती है आशा देवी अपनी दोनों बहूं के काम में जितनी गलतिया निकालती और उन दोनों को जितना भला बुरा सुनाती, उतना ही उसकी दोनों बहूं के बीच में प्यार बढ़ता जाता और वो दोनों तो एक दूसरे की दोस्त बन कर रहते हैं, ऐसे ही एक दिन आशा से मिलने उसकी पड़ोसन कुमोलिका आती है कुमलिका बहन, क्या बाद है? बहुत दिनों बाद आयो मेरे घर क्या करूं आशा बहन? कामों से फुरसत नहीं मिलती अब सब कुछ मुझे ही देखना होता है, आज टाइम मिला तो सोचा कि तेरे बहु की हाथ की चाई पीने आ जाओ बाद तारी सुनिये मैंने तेरी बहु की नहां क्या नहीं, बैट आरंसे, अभी रेखा को बुल देती हूँ, हमारे लिए चाई बना कर ले आएगी इतना बुलकर जैसे ही आशा रेखा को आवाज देती है, रेखा जल्द बाजी में बाहर आती है और रेखा के पल्लू से टेबल पर रखा महंगा कांच का वास टूट कर गिर जाता है ये देख कर आशा को बहुत कुछ साता है, और वो कुमुलेका के सामने ही अपनी बाहु को डांटने लगती है बाहु अंधी हो गई है क्या? अदे आखिरित नीदी किया जल्दी रहती है तेरी वज़े से इतना महंगा वास तूट गया जानती भी है, ये वास कविता वहु अपने माई के से लेकर आई थी और उसे इससे कितना प्यार है पता है ना? माजी, मेरा ध्यान नहीं गया मेरे पल्लों में लगकर ये वास नीचे गिर गया मुझे पता ही नहीं चला, मुझे माफ कर दीजिए अब बता कहां से ना कर देगी तो कविता वहु को उसका कीमती वास आशा बहेन, आशा बहेन शान्त हो जाओ वासी तो था ना, कांच की चीज़े तो अकसर तूट जाया करती है इतना क्यों भड़क रही हो आशा कोमुलिका की बातों का कोई जवाब देती उससे पहले ही वहाँ पर कविता आ जाती है और तूटा हुआ वास देखकर दुखी हो जाती है पर जब वो देखती है कि उसकी जिठानी डांट सुन रही है तो वो मुस्कुराते हुए अपनी सास से कहती है माजी शान्त हो जाएए मनना आपका बीबी बढ़ जाएगा और ये एक मामुली सा वास ही तो था मुझे पसंद आया तुम्हें ले आई बैस ही भी आपना मैं इससे काफी बोर हो चुकी थी मैं तो इससे बदलने ही वाली थी दीदी अच्छा हुआ जो ये तूट गया फ्लीज आप रूना बंद कर दीजे अरे मैं तो खुश हूँ क्योंकि आपकी वज़़स से आप मैं स्टेबल के लिए ना अगल दस नला सकती हूँ तो सच बोल रहे है कविता ये सच में ज्यादा कीमती तो नहीं था ना आरे नाई नाई दीदी मैं सच बोल रहे हूँ ये एक मामली सा वास्ता अब चलिए चल कर कुमोले का आंटी जी के लिए एक चाय बना दीजे वो आपकी हाथ की चाय पिने के लिए ही तो आईए ही याँ पर इतना बोलकर कविता और रेखा रस्वे में चली जाती है कविता और रेखा के बीज की दोस्ती और प्यार देखकर कुमोले का आशा से कहती है आशा तेरी दोनों बहुं में कितना प्यार है दोनों बिलकुल दोस्त की तरह रहती है पर फिर भी तु हर समय गलतिया निकालती है और अपनी बहुँओं को सुनाने का मौका ढूंटी रहती है मैं जानती हूं कुमली का और इसलिए मैं जान बुच कर गलती निकाल कर अपनी बहुँओं को डाणती हूं ताकि उनके बीच का प्यार इसी तरह बना रहे उनके बीच कभी कोई मन मुटाव ना हो